Good evening everybody, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल FantasyArena में। England versus Pakistan second T twenty I Headingley Leeds में हो रहा है ये मुकाबला। अब खास बात यहाँ की क्या है कि जब आप लीड्स में खेल रहे हो तो आपको लीड्स के वेन्यू रिकॉर्ड्स बहुत ज़रूरी हैं पता होने, लेकिन यहाँ पे इंटरनेशनल मैच टी ट्वेंटी का कोई हुआ ही नहीं है, तो कैसे पता चलेंगे उस पर देखते हैं और देखते हैं कहाँ हम अपनी टीम कैसे फॉर्म करते हैं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग एनालिसिस है, इंजरी न्यूज़ है, दो प्लेयर बड़े वापस आ सकते हैं, सब कुछ वीडियो लाइक करके आगाज़ करना। स्टार्ट करते हैं ये मैच का एनालिसिस। वेदर फोरकास्ट बढ़िया है, इससे पहले बारिश ज़रूर हुई थी लेकिन मैच पूरा होना चाहिए, दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये वेन्यू भाई देखो, अगर आप इंटरनेशनल मैच तो हुए नहीं तो डोमेस्टिक देखोगे, डोमेस्टिक में पहली इनिंग में अच्छा खासा स्कोर बनता है, ऐसा देखा गया है, और दो सौ साठ बन चुका है पहले। लेकिन अभी क्या मैं सिनेरियो आपको दिखाऊंगा, पहले आप देख लो प्लेयर कौन सा तबाही मचाते हैं। डेविड विली बैटिंग ओपन करते हैं डोमेस्टिक क्रिकेट में, वहाँ वो थर्ड हाईएस्ट रन स्कोरर रहे हैं तैंतीस के एवरेज पे। जॉनी बेयरस्टो बत्तीस और लियाम लिविंगस्टन तेईस। ये नाम आपको याद होगा, पिछली बार कितना ज़रूरी था आपको मैं दिखाऊंगा आगे। आदिल रशीद खेलते हैं तो बिल्कुल भी मिस करने लायक प्लेयर नहीं है। डेविड विली को भी हम लेंगे, आदिल रशीद को भी लेंगे, और एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं अगर दोनों स्पिनर खेलते हैं, जो मुझे बहुत ही कम चांसेस लगते हैं पार्किंसन और आदिल रशीद साथ में खेलें तो बेसिकली जो भी स्पिनर खेले वो आपकी टीम में आ रहा है बहुत आराम से, ठीक है। अब ज़रा कुछ मैचेस देख लें। थर्ड जुलाई को आखिरी मैच हुआ, एक सौ अस्सी बना, और आ, मतलब आप देखोगे D L S V L S कुछ होगा जिस वजह से इतना बड़े बड़े स्कोर बन रहे हैं। दो सौ चौबीस रन का स्कोर बना है। साकिब आ, अच्छा साकिब महमूद ने पिछली बार विकेट नहीं लिया था, लेकिन इस बार मुझे उम्मीद है कि अगर वो आपको दिखते हैं, खासकर पहले बॉलिंग करते वक्त विकेट लेते वक्त भी दिखेंगे, जैसा कुलदीप के लिए मैंने आपसे बोला था अगर आपको याद हो कि यहाँ पे आप वो विकेट लेने वाले हैं। यॉर्कशायर और वॉर्सेस्टरशायर एक सौ इक्यानवे, एक सौ उन्यासी, एक सौ चौहत्तर, तो मतलब कहने का मतलब है पिछले अगर आप आ, कौन सी डेट से देखना चाहें, कहने आठवां मैच दो हज़ार बीस में हुआ था, दो हज़ार बीस छोड़ो एक बार के लिए, दो हज़ार इक्कीस से देखते हैं। पहला मैच नया नया वेन्यू आराम से चेज हो गया एक सौ चौवालीस, कोई दिक्कत नहीं हुई। फिर दो सौ चालीस ऑलमोस्ट चेज हो गया, दो सौ बाईस बना दिए। जॉनी बेयरस्टो डेविड विली ने तबाही मचा दी, जॉनी बेयरस्टो फिर से, और David Malan, David Willey. Jonny Bairstow fit हो गए हैं बहरहाल, कुछ न्यूज़ थी कि उनकी इंजरी हुई है लेकिन फिट हैं वो, लेकिन कीपिंग शायद वो ना करें, कौन करेगा वो भी मैं आज बताने वाला हूँ अभी, ठीक है। रन बहुत ज़्यादा बने ऐसा देखा गया है, तो उम्मीद है पहली बैटिंग साइड अच्छा खेलेगी। पाकिस्तान अनप्रेडिक्टेबल ज़रूर है, लेकिन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उनका थोड़ा सा बत्ती जल जाता है और वो कुछ अलग खेलते हैं जैसा आपने देखा। जॉनी बेयरस्टो दो इनिंग्स खेल चुके हैं, दोनों अच्छी खेली हैं यहाँ पे। बटलर ने एक ही इनिंग खेली है और ट्वेंटी थ्री बनाए हैं। लियाम लिविंगस्टन ने तीन इनिंग खेली है, पच्चीस के ऊपर नहीं गए। लेकिन ये इंपॉर्टेंट क्यों हो जाते हैं, क्योंकि ये बॉलिंग करा रहे हैं, मोइन अली को बॉलिंग नहीं दी जा रही। अगर मोइन अली बॉलिंग करा रहे होते मैं लियाम लिविंगस्टन के ऊपर लेता शत शत प्रतिशत, मतलब कोई डाउट ही नहीं होता। अब लिविंगस्टन को सब लोग लेंगे पिछले मैच के परफॉर्मेंस पे, मैं ना लेता अगर मोइन अली बॉलिंग करा रहे होते, लेकिन क्योंकि मोइन अली बॉलिंग नहीं करा रहे हैं, दो ओवर लिविंगस्टन अपनी लेग स्पिन या ऑफ स्पिन करा रहे हैं, दोनों करा लेते हैं वो, तो इस वजह से आपको लिविंगस्टन लोगों के हिसाब से चूज करना पड़ेगा। लेकिन ग्रैंड लीग में आपको मोइन अली के साथ जरूर एक बार ट्राई करना चाहिए। वजह, अभी आगे आ रही है, देखते जाओ। साकिब महमूद यहाँ दो बार खेले, दोनों बार विकेट लेके गए। डेविड मलान ने कुछ खास नहीं किया, तीस के ऊपर एक भी इनिंग नहीं है, पिछली पांच इनिंग्स यहाँ खेल चुके हैं और शायद मुझे लगता है आज यही रिप्लेस भी होंगे क्योंकि जॉस बटलर आने वाले हैं आज, तो शायद आप डेविड मलान डेविड मलान तो रिप्लेस नहीं होंगे यार, number one T twenty I cricketer हैं, लेकिन फिर करेंगे किसको रिप्लेस, या फिर मोइन अली के ऊपर गाज गिरेगी क्योंकि वो सिर्फ एज अ बैट्समैन खेल रहे हैं, या फिर जॉनी बेयरस्टो को बैठा दिया जाएगा और जॉस बटलर को लाया जाएगा। लेकिन जॉस बटलर आज आ रहे हैं, ऐसा कंफर्म किया है उनके कोच ने, ये देखा गया। मार्क मैथ्यू पार्किंसन, एक मैच भी ऐसा नहीं है जहां पे उनको विकेट ना मिला हो, और पहली बॉलिंग करते वक्त तो भाई हर इनिंग में विकेट है उनका, तो ये बहुत ही अच्छा रिकॉर्ड है। अब कौन सा स्पिनर खेलता है ये देखना। डेविड विली ने तो झड़ी लगा रखी, जैसे पिछले मैच में मैं आपको जेक बॉल का बता रहा था, इनको खिलाया नहीं गया, यहाँ डेविड विली का देखो जैसे मैदान नहीं होता घर के बाहर का, वैसे खेलते हैं यार। यहाँ पे हर मैच में ऑलमोस्ट विकेट लेके बैठे हैं, और खासकर जब फर्स्ट बैटिंग कर रहे हैं तब ये बैटिंग ऊपर करते थे, ये ध्यान रखना, इसलिए इतने बड़े बड़े स्कोर दिख रहे हैं आपको। ये नौवें नंबर की बैटिंग आएगी तब इतने बड़े स्कोर नहीं होंगे। और सेकंड फर्स्ट बॉलिंग में भी इनका एक बार जीरो विकेट है, और सेकंड बॉलिंग में अगर आप देखो तो एक दो तीन बार जीरो है, उसके हर बार एक विकेट तो लेके गए। और रन देखो कितने बनाए यार, सत्तर, एक सौ अट्ठारह, चौवालीस, चालीस, अस्सी, इक्यावन, मतलब भयंकर खेला है। लेकिन हाँ ध्यान रखना, ये ऊपर बैटिंग करते थे वहाँ के लिए, इंग्लैंड के लिए नहीं करते। आदिल रशीद यहाँ पे भी ऑलमोस्ट बढ़िया खेला, जैसे पार्किंसन ने करा वैसे ही पार्किंसन थोड़े से बेटर हैं, एक बार भी विकेटलेस नहीं रहे, ये दो बार विकेटलेस रहे हैं सेकंड बॉलिंग में और एक बार रहे हैं फर्स्ट बॉलिंग में। लेकिन अगर आप हेड टू हेड कंपैरिजन करो, बहुत क्लियरली आपको दिखेगा पार्किंसन पहली बॉलिंग में ज़्यादा बेटर दिख रहे हैं, आदिल रशीद सेकंड बॉलिंग में ज़्यादा बेटर दिख रहे हैं, बहुत क्लियर कट दिख रहा होगा। पाकिस्तान की तरफ से एक आध दो प्लेयर खेले होंगे, एक प्लेयर फ़हीम अशरफ ने खेला है, पता नहीं खिलाया जाएगा नहीं जाएगा, क्या सिनेरियो है पाकिस्तान का, पाकिस्तान ही समझे। लेकिन हाँ उनकी टीम के हिसाब से अगर आप देखोगे तो उनके पास जो बैटिंग पिछली बार हुई बहुत ही इंकरेजिंग थी, जो प्लेयर आया कोई भी टाइम वेस्ट नहीं कर रहा था इंग्लैंड के लिए। अब देखो टी ट्वेंटी रिकॉर्ड थोड़े कम लग रहे होंगे आपको, आपको सुना चार पांच प्लेयर के नाम, तो एक बार फिफ्टी ओवर भी देख लेते हैं और वहाँ फिर से वही नाम आएगा इयॉन मॉर्गन का सबसे ऊपर एज ऑलवेज, खासकर चेस करते वक्त। लेकिन दूसरा नाम जो आएगा और वजह क्यों मैं बोल रहा था आपसे, वो है मोइन अली का। इस वेन्यू पे छः इनिंग में छप्पन का एवरेज है, फिफ्टी सिक्स, और बॉलिंग में भी सात इनिंग में आठ विकेट ले रखे हैं। बस लिविंगस्टन को लेने का वही मकसद है, एक तो पिछली बार अच्छा खेला और दूसरी बार बॉलिंग वही करा रहे हैं, अली बॉलिंग नहीं करा रहे हैं। लेकिन आपसे इतना ज़रूर बोलूँगा, ग्रैंड लीग में आपको ज़रूर ट्राई करने है एक टीम में कैप्टन बना के छोड़ देना मोइन अली, क्योंकि अच्छा है, बहुत टाइम से उनको उनका ड्यू नहीं मिला है, जो वो जिस लेवल के प्लेयर हैं, जो सी एस के ने दिखाया कि मोइन अली किस लेवल पे खेल सकते हैं, वो अब जाके चौथे नंबर पे उनको बैटिंग करके मिल रहा है। और वो चौथे नंबर की बैटिंग अगर आज फिर खिलाई जाती है, अब देखो जॉस बटलर आएंगे या तो उन पे गाज गिरेगी या किसी और पे, अगर इन पे नहीं गिरती और इनको चौथे नंबर की बैटिंग दी जाती खासकर पहली बैटिंग करते वक्त, तो आप मोइन अली का एक अलग रूप देख सकते हो और ये जी एल में आपको हेल्प कर सकता है, एक टीम में बढ़ा के शांति से साइड में छोड़ देना, ठीक है। आगे बढ़े, बेरिस्टो का पांच इनिंग्स में तीस का एवरेज है, ये ओ डी आई के हैं, टी ट्वेंटी में ऊपर दिखा चुका हूँ। बटलर का पच्चीस का है। बॉलिंग में यहाँ पे भी आदिल रशीद का ही नाम है, यहाँ पे भी डेविड विली का ही नाम है, तो वो दोनों प्लेयर्स आपके फिक्स हो चुके हैं और टीम में खेलेंगे तो ज़रूर हम रखेंगे। और अगर आप देखोगे भी तो स्ट्राइक रेट भी बहुत अच्छा है, ऑलमोस्ट ये बताता है हर इनिंग में दो विकेट लेके बैठे हैं। पाकिस्तान की तरफ से भी ओ डी आई यहाँ खेला है और बाबर आजम एज ऑलवेज पैंतालीस का एवरेज, एक सरप्राइज पिक इमाद वसीम। अब इमाद वसीम को आपको रिस्की पिक के तौर पे देखना पड़ेगा, लेकिन यहाँ बैटिंग में भी अच्छा करा है और बॉलिंग में भी दो इनिंग में छः विकेट ले चुके हैं। सरफराज अहमद इनको तो बेंच पे ही बैठा के रखा है, लेकिन शाहीन अफरीदी ने दो इनिंग में आठ विकेट लिए हैं ओ डी आई में यहाँ पे। तो बेसिकली वही प्लेयर जो पिछली बार हैं, सिवाय डिफरेंशियल में आ गए इमाद वसीम। अगर आप इमाद वसीम को लेना चाहो, रिस्क लेने के लिए ले सकते हो। मैं शायद उनको तब ज़्यादा प्रेफर करूँगा जब वो पहले बॉलिंग कर रहे हो, ये मेरा थॉट प्रोसेस है। आप दोनों सिनेरियो में कभी भी देख सकते हो, लेकिन इमाद वसीम एक अच्छी डिफरेंशियल पिक है जो खेलेंगे और अपने चार ओवर कराएंगे, अच्छी चॉइस है, ट्राई कर सकते हो। ये एक ऐसा प्लेयर है जिसको आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो। मोइन अली को ग्रैंड लीग में, इमाद वसीम को मैं स्मॉल लीग में खासकर ट्राई करने को बोल रहा हूँ आपसे, और मोइन अली को खासकर आपको ग्रैंड लीग में कैप्टन बनाने को बोल रहा हूँ। ले सकते हो एज अ प्लेयर, लेकिन कैप्टन बनाने के लिए मोइन अली ग्रैंड लीग में ऑप्शन है, ठीक है। इसके बाद बाकी player as always Bairstow, Buttler आएंगे, राशिद आएंगे, विली आएंगे, इनको आपको रखना है अपनी टीम में। वेन्यू हाई स्कोरिंग रहा है शॉर्टलिस्ट में। बटलर के लिए मैंने आपको बोला ही पिछले मैच में खेले नहीं, तो जो मैचेस बचे हैं बटलर को जरूर ट्राई कर लेना। सी वी सी जितनी भी जी एल खेलो आप। बेयरस्टो, मॉर्गन, मोइन अली का कहानी बता दी, मस्ट पिक बॉलर्स बता दिया, डिफरेंशियल में बता दिया साकिब महमूद और पाकिस्तान जो भी खेलें। दो स्पिनर तो खेलेंगे नहीं, तो अगर आदिल रशीद खेलेंगे तो फिर पाकिस्तान नहीं खेलेंगे, तो जिसका मतलब है बचेंगे महमूद ओनली, साकिब महमूद, ठीक है। पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम, शाहीन अफरीदी। एक और बॉलर जो मुझे अच्छा लगा वो थे मोहम्मद हसनैन। उन्होंने विकेट एक ही लिया लेकिन सबसे अच्छी इकॉनमी थी उनकी, और अगर आपको क्रेडिट बचाने के लिए कोई बॉलर लेना आप हसनैन के साथ भी जा सकते हो। डिफरेंशियल पिक में बैटिंग साइड से मुझे जो सबसे अच्छे लगे पिछले मैच में वो थे मोहम्मद हफीज़, और मोहम्मद हफीज़ के साथ मुझे जो मतलब रिजवान और बाबर आजम आपको पता ही है, लेकिन शोएब मकसूद जितनी देर खेले ना भाई साहब गर्दा उड़ा के खेले, वो खड़े खड़े बहुत लंबे लंबे शॉट मारते हैं। तो थोड़ा सा अगर आपको टेक्निकली साउंड चाहिए तो हफीज़ हैं जो रुक के खेल सकते हैं, और थोड़ा सा ताबड़तोड़ वाला प्लेयर आपको चाहिए तो आप शोएब मकसूद के साथ जा सकते हो। ये आप पे छोड़ता हूँ, लेकिन दोनों ही अच्छे हैं। अगर आप मुझसे पूछोगे तो शायद मैं स्मॉल लीग में एक सेफ चॉइस लूँ हफीज़, और ग्रैंड लीग में शोएब मकसूद, ये चेंज कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप हफीज़ को ग्रैंड लीग में भी एक टीम में पहले बैटिंग करते हो कप्तान बना के छोड़ देना, क्योंकि हफीज़ एक ऐसे प्लेयर हैं जिन पे आप भरोसा कर सकते हो इस पूरी टीम में। बाबर आजम और हफीज़ और रिजवान अब थोड़े कंसिस्टेंट हो गए हैं। ये तीन ऐसे बैट्समैन हैं जिन पे आप देख सकते हो, क्योंकि पाकिस्तान की बैटिंग से विश्वास करना उनको भी नहीं होता, हम कैसे करें, लेकिन हम कुछ प्लेयर्स पे कर सकते हैं जिनका नाम मैंने आपको बताया, तो इन पे आप अपने आ, अपने हिसाब से सिलेक्शंस कर सकते हो। लास्ट पिक के डिफरेंशियल मैच में पिक्स में मैंने दो नाम लिखे थे, अगर आपको याद हो, जेक बॉल जो खेले नहीं, दूसरा नाम सिर्फ सीधा सीधा लियाम लिविंगस्टन का था। आपने देखा हंड्रेड मारी, और अगर आप ध्यान से देखते होगे तो आपको फ़ायदा ज़रूर मिलेगा।
पाकिस्तान के लिए ये चार प्लेयर्स और अनप्रडिक्टेबल में हरिस रऊफ, शाहीन में से कोई भी कभी भी कोई भी परफॉर्म कर जाता है। टी ट्वेंटी में हालांकि शाहीन थोड़ा सा बेटर करते हैं। इंजरी अपडेट में जैसे मैंने कहा जॉर्डन और राशिद आ सकते हैं, तो जॉर्डन फर्स्ट बॉलिंग में ऑटोमेटिकली आपकी टीम का पार्ट बन जाएंगे, इवन कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइस बन सकते हैं रिस्की टीम्स में। सेफ टीम में आपको पता है जॉस बटलर होंगे, बाबर आजम होंगे, सब लोग यही बनाएंगे। और बैटिंग वेन्यू होगा तो आपको यही बनाना भी है, क्योंकि वेन्यू आपको बहुत ध्यान रखना है अच्छे से। बाकी बटलर आएंगे तो कोई तो जाएगा, बेरेस्टो, मोइन अली या डेविड मलान में से। मलान तो नहीं जाएंगे, number one T twenty batsman है, तो फिर गाज तो बेरेस्टो या मोइन अली में से किसी पे गिरेगी, लग रहा है ऐसा, देखते हैं। हेड टू हेड का मैं पिछले वीडियोस में आपको सब कुछ बता चुका हूँ, I don't think आपको ज़रूरत होगा और आपने देख भी लिए होंगे। नॉर्मली पाकिस्तान अच्छा करता है, ओवरऑल इंग्लैंड आगे है। और पिछले मैच का ये सिनेरियो है जहाँ सब ने आके धुआं भर दिया था पाकिस्तान के, जिसको देखो वो हिटिंग कर रहा था अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से। और शादाब खान सेकंड बॉलिंग में हमेशा अच्छा करते हैं, मैं हमेशा से बताता आया हूँ। तीन विकेट लिए, शाहीन अफरीदी ने तीन लिए, इमाद वसीम ने एक लिया, हसनैन ने एक और हैरिस रऊफ ने एक, सब ने ऑलमोस्ट एक विकेट लिया, पूरे पांच बॉलर जो यूज़ हुए थे। सामने से सिर्फ दो प्लेयर्स जो अच्छा कर रहे थे, जेसन रॉय और लियाम लिविंगस्टन, इन्होंने दिखाया स्कोर अपना। बाकी डेविड विली ने नीचे से आके थोड़ी सी हिटिंग करी। आज जो रिप्लेस हो सकते हैं प्लेयर, उसमें लगता है मुझे कि शायद आप देखो टॉम करन को रिप्लेस होते हुए जॉर्डन आ जाए उनकी जगह, ऐसा हो सकता है, क्योंकि साकिब को तो एक ही मैच हुआ है, मौके मिलने चाहिए। ठीक है, इससे पहले के मैचेस हम पुराने वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। एक बार हेड टू हेड के ओवरऑल रिकॉर्ड्स भी देखोगे तो आपको दिखेगा कि टॉम बैंटन है यहाँ पे, Jonny Bairstow twenty eight, Eoin Morgan thirty six, और लेकिन सबसे ज़्यादा लियाम लिविंगस्टन ने एक ही इनिंग खेली, लेकिन सबसे ज़्यादा है डेविड मलान का एवरेज, थोड़ा सा इनिंग कम है वो अलग बात है। और सामने से आदिल रशीद ही हैं, और टॉम करन ने पिछले मैच में अच्छा करा, अदरवाइज आदिल रशीद और डेविड विली यहाँ पे भी मेजर स्ट्राइक रेट होल्ड करते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छा। और पाकिस्तान की तरफ से हफीज़ अट्ठाईस, बाबर आजम साठ, रिजवान इकतीस, फ़खर ज़मान सत्रह। पिछली बार चौथे नंबर पर बैटिंग करी, जो उनकी पोजीशन है नहीं हालांकि, लेकिन जितनी देर खेले डिसेंट लगे। ठीक है, बॉलिंग से अगर आप स्ट्राइक रेट वाइज जाओ तो भाई शादाब खान तंग करते हैं टी ट्वेंटीज़ में, ये दिख रहा है, और दूसरा तंग करने वाले बॉलर है शाहीन, और फिर तीसरा है इमाद वसीम। तो ये आपको यहाँ से समझ आ रहा है। ये इनिंग वाइज एनालिसिस है। टॉस के बाद अगर आप देखना चाहो कि भाई दोनों हेड टू हेड देखना है, क्योंकि वेन्यू पे ज़्यादा रिकॉर्ड्स हैं नहीं इन दोनों के, तो हेड टू हेड में इनिंग वाइज क्या करें, तो आप यहाँ से देखोगे तो आपको मॉर्गन मेजरली दिखेंगे सेकंड इनिंग्स में डिसेंट करते हुए, हर बार कुछ ना कुछ दस पंद्रह पॉइंट तो आराम से देखे जा रहे हैं। बेरेस्टो आपको दिखेंगे चेस करते वक्त, एक इनिंग अच्छी है। मोइन अली आपको एक इनिंग में दिखेंगे सिक्सटी वन, ज़्यादा कुछ नहीं, लेकिन बॉलिंग करा रहे थे तो थोड़ा सा पॉइंट्स दे रहे थे, अभी बॉलिंग नहीं करा रहे। बटलर की ज़्यादा इनिंग्स नहीं है, लिविंगस्टन की एक इनिंग देख ली आपने। उसके अलावा जॉर्डन फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करते हैं, एक बार भी विकेट लेस नहीं रहे। आ, साथ में टॉम करन भी विकेट लेस नहीं रहे, तो पिछले मैच में भी विकेट मिला उनको आ, जब पहली बॉलिंग कर रहे थे। और उसके बाद आप देखोगे डेविड विली डिसेंट परफॉर्मेंस था, जेसन रॉय बत्तीस रन, बहुत ज़बरदस्त पारी लगी जितनी देर खेले।
Adil Rashid second innings, जो ऊपर भी रिकॉर्ड था वो यहीं पे कंटिन्यू हो रहा है। सेकंड इनिंग्स ज़्यादा बेटर है जैसे मैंने ऊपर समझाया था। और ग्रेगरी ने पहली बॉलिंग करते वक्त एक विकेट लिया, दो ही ओवर कराए थे, दो ओवर पार्किंसन ने और दो ओवर इनके लियाम लिविंगस्टन ने कराए थे। पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम एज ऑलवेज भाई कमाल खेल रहे हैं वो, और अब तो बैटिंग फर्स्ट में धमाका मचा रहे हैं। शादाब खान बॉलिंग सेकंड हमेशा अच्छा करते हैं। हफीज़ का बैटिंग फर्स्ट का रिकॉर्ड देखो कितना ज़बरदस्त है, छत्तीस बॉल उनहत्तर सिक्सटी नाइन, बावन बॉल छियासी और दस बॉल चौबीस, तीनों ही रिकॉर्ड फर्स्ट बैटिंग के अच्छे हैं, इसीलिए मैंने फर्स्ट बैटिंग में आपको कप्तान बनाने को बोला है। ग्रैंड लीग में एक टीम में बना के भूल जाओ, ठीक है। ये शायद मैं दो या तीन प्लेयर्स आपको स्पेसिफिकली बोले हैं, ध्यान देना इन पे, क्योंकि ये थोड़े से ऐसे प्लेयर्स हैं जो जिस दिन चल गए आप वो उस दिन बड़े आराम से जीतोगे, ठीक है। रिजवान अच्छा खेल रहे हैं और हमारी टीम का भी पार्ट होंगे। उसके बाद इमाद वसीम ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है, सब मैचेस में एक मैच को छोड़ के विकेट है। हैरिस रऊफ का भी हर मैच में विकेट है। शाहीन अफरीदी का एक मैच छोड़ के हर मैच में विकेट है। सिमिलर सिनेरियो है, टी ट्वेंटी में अच्छा ही करते हैं लोग, ठीक है। तो भाई देखो अभी मेरी जो टीम दिख रही है, क्योंकि बटलर अभी तक तो कंफर्म है, लेकिन एक बार आएंगे तो हम वाइस कैप्टन शायद उनको कर दें, लेकिन कीपिंग जो करेगा बेसिकली उनको कर देंगे, क्योंकि कीपिंग में भी कुछ पॉइंट्स मिल सकते हैं। तो अभी के लिए मैंने तीनों कीपर लिए हुए हैं। अगर आप देखो मैं सबका टॉप हैवी गया हूँ। टॉप हैवी का मतलब है एक दो तीन, तीनों टॉप थ्री के प्लेयर्स होंगे। अगर बेरेस्टो नहीं जाते, बेरेस्टो जाते हैं तो डेविड मलान, जो भी मतलब टॉप थ्री का होगा वो, और यहाँ से भी रिजवान, हफीज़ और बाबर आजम। अब तीसरे नंबर पे यहाँ पे कोई भी आ सकता है। रिजवान और आजम तो ओपन कर रहे हैं, तो मोस्टली फ़खर ज़मान चौथे पे जा रहे हैं। तो देखते हैं क्या करती है टीम, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कर रही है तो कोई बात नहीं, लेकिन शोएब मकसूद आए, फिर उसके बाद मोस्टली मुझे लगता है हफीज़ को शायद आना चाहिए या फिर फ़खर ज़मान भी आ सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली कोर मैंने रखे हैं बैटिंग के लिए, क्योंकि मुझे लगता है बैटिंग वेन्यू। उसके बाद जो दो ऑलराउंडर हैं उसमें एक लियाम लिविंगस्टन है और दूसरे ऑलराउंडर हैं शादाब खान, जो मेनली बॉलिंग के लिए। अब यहाँ पे मैं मोइन अली ले सकता हूँ, क्योंकि मैं चौथा नंबर का बैट्समैन जो इंग्लैंड का आता है वो मोइन अली ही है, लियाम लिविंगस्टन उनके बाद आते हैं, ठीक है। बॉलिंग में मैंने तीन बॉलर्स ले लिए, लिविंगस्टन को दो ओवर मिलेंगे, बाकी दोनों को पूरे। अगर पार्किंसन की जगह आदिल रशीद तो यहाँ आदिल रशीद आ जाएंगे, सिंपल। और यहाँ पे आप अफरीदी और शादाब खान को देख रहे हो। अब किसी को क्रेडिट की दिक्कत हो हसनैन या फिर हैरिस रऊफ, और यहाँ पे शादाब खान की जगह इमाद वसीम, या शादाब खान और इमाद वसीम दोनों भी रख सकते हो, थोड़ी बहुत बैटिंग भी मिल जाएगी, ठीक है। ये एक टीम दिख रही है आपको। कॉम्पोजिशन I hope आपको बहुत क्लियर हो गया होगा, ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। जनता का ये सिलेक्शन है अभी के लिए, लेकिन मुझे पक्का पता है जैसे ही बटलर आएंगे सिर्फ सात परसेंट सिलेक्शन है बटलर का, पूरा बदल जाएगा इस वजह से, ठीक है। तो जो मैंने आपको चीज़ बताई है आ, कुछ प्लेयर्स की, हफीज़ बैटिंग फर्स्ट जी एल में, Moeen Ali batting first G L में, ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आप देख सकते हो कि कुछ क्या पता अलग कर जाएँ और आपके लिए अलग, मतलब जो लोग नहीं सोच रहे हैं वो आप कर जाओ और डिफरेंट रहो। बाकी बॉलिंग में आप अपने हिसाब से आदिल रशीद जैसे आ गए तो उनको ट्राई कर सकते हो एक आध टीम में, सेकंड बॉलिंग है खासकर, लेकिन टीम में रखना दोनों इनिंग्स में मुझे ऐसा लगता है। हम मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत ही जल्द। टेलीग्राम FantasyArena पे लास्ट मिनट अपडेट आ जाएगी। All the best.